डिकेट की शुरुआत में करीब 90 करोड की आबादी वाले देश में फॉरिन एक्सचेंज रिजर्व्स के नाम पर महज 110 करोड यूएस डॉलर्स बचे थे और 1991 में सिर्फ दो हफ़तों तक आयात जारी रखने के लिए रकम बची थी दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र का आर्थिक ढाचा चर्मराया हुआ था हम बहुत ही बुरी एकनॉमिक सिचुएशन में थे फिर 1991 में हमने तै कि उस सिचुएशन में एक बड़ा बदलाव लाना जिरूरी है और उसके बाद जो हुआ उससे पूरी दुनिया भारत पर ध्यान देने के लिए मजबूर हो गई भारत ने कई दशकों से चले आ रहे नहरूवियन सोशलिस्ट ओर्डर को छोड़ कर ओपन एकनॉमिक को अपना लिया इसने इंडस्ट्री को एक नई सोच दी और लोगों का नजरिया बदला और एक नई किसम का जोश इस कंट्री में दिखाई दिया और लोग ये कहने लगे के नई चीजों को ट्राइ करने में कोई बुरा ही नहीं है मुझे याद है एक सीनियर एडिटर मेरे पास आए और बातों ही बातों में उन्होंने कहा पता है मेरा बेटा जिसकी अभी नौकरी लगी है वो मुझसे भी ज़्यादा पैसे कमा रहा है एक ऐसे समय पर जहां एक नौजबान भारत अपने पैर जमा करोड़ान भरने को तयार हो रहा था एक युवा किसी के बुरे मनसूबों और साज़िश का निशाना बनने वाला था हर कोई सदमे में था वस्से में था दुखी था मेरे लिए तो ये बात बहुत ही दुख पहुचाने वाली थी क्योंकि वो मुझे अच्छे से जानते थे और मैं उन्हें ब्रश्टा चार के आरोपों से जूचते हुए राजीव गांधी और कॉंग्रेस 1989 के जनरल इलेक्शन्स हार चुके थे राज नीती में अस्थिरता अपने चरम पर थी देश 1991 में फिर सिर्चुनाओं की ओर जा रहा था और राजीव गांधी के पास एक बार फिर बागदोर संभालने का मौका था आम जनरता का दिल जीतने के लिए उन्होंने उनसे मिलना जुना पहले से ज्यादा कर दिया में 21, 1991 रात के करीब 10 बच कर 10 मिनट हुए थे तमिलनाडो के श्री पिरम बुदूर इलाके में अपना भाशर देने के लिए राजीव गांधी पहले से ही लेट थे लेकिन उस दिन श्री पिरम बुदूर में जो लोग बेसबरी से उनका इंतजार कर रहे थे वो सिर्फ स्थानिय लोग और कॉंग्रेस के कारिकरता नहीं थे उनके हत्यारे पहले से ही अपनी जगह पर तैनाद थे हत्यारों का वो गैंग पैरीस कॉर्णर के बस स्टैंड पर इकठा हुआ हरी बाबु का काम था फोटोग्राफ लेना उस पूरे सीक्वेंस का पूलीस को कातिल को पहचानने में मदद की थिनमुली राजारतनम जिसे धानू भी कहा जाता था एक लड़की थी कोकिला जो हिंदी में पोयम सुना रही थी और राजीव गांदी से खुश हो रहे थे कि कोई कि तमेलियन इलाके में हिंदी में कवीता सुना रहा है उसी समय धानू उनके सामने हाथों में भूनों की माला लेकर आई वो सामने आकर रुकी और उसके पास एक जोटा सा बटन था वो कुछ टॉगल जैसा था उसने वो टॉगल दबाया और धमाका हो एक बड़ा ही जोश शीला एलेक्शन कैंपेइन भारत के सबसे बड़े सियासी परिवार के नौजवान करता धरता और एक भयानक हत्या जाच परताल से एक और शर्मनाक कहानी सामने आई राजीव गांधी की जान नहीं जाती अगर उस समय इंटेलिजेंस एजिंस और लोकल पुलिस ज्यादा चौकनने होते तो 1991 में चमिलनाडू के गावों में लेडिस सलवार कमी ज्यादा नहीं पहनती थी पुलिस को इसी बास से हैलर्ट हो जाना चाहिए था एक तरहा से पूरी छूट थी इस पूरे मामले में इससे पहले वीपी सिंग भी जब चैनने गए थे तब भी ये लोग वीपी सिंग के बहुत करीब पहुच गए थे और उन्हें भी उसी तरह से माला पहनाई गई लेकिन इस बार तो धानू ने राजीव गांधी की जान लेली LTE ने राजीव गांधी को कभी माफी नहीं किया इंडियन आर्मी को वहां भीजने के लिए जिसे बाद में ना चाहते हुए भी LTE से ही लड़ना पगा राजीव गांधी की पार्टी 1989 में चुनाव हार गई और 1990 में सेना को वहां से हटाया गया 1991 के चुनावों में राजीव गांधी के जीतने की उमीदों को देखते हुए LTE को डर था कि IPKF को दोबारा श्रिलंका भीजा जाएगा इसलिए LTE ने फसाद की जड़कों मिटाने का फैसला किया तो 1987 में प्रभाकरन LTE का सुप्रीमो वो भारत आया और उस दोरान उसकी राजीव गांधी और कुछ लोगों के साथ बात चीत हुई वो कुछ टर्म्स एंड कंडिशन्स के सख्त खिलाफ था दिल्ली में ही हमें खबर मिली थी कि उसके साथ जो बरताब हुआ वो उससे खुश नहीं था और उसने फैसला किया राजीव गांधी कुमार ने का गांधी परिवार के सदस्थ की अंतिम यात्रा के दौरान पूरा देश गहरे सदमी में था पूरा इंसिडेन डिप्रेसिंग तो था ही साथ ही ये भी लग रहा था कि अगर राजीव गांधी जैसे इंसान के साथ ऐसा हो सकता है तो किसी के साथ भी हो सकता है और यही तो टेररिजम का मकसद है सभी को इंसेक्यूरिटी का एकसास कराना एक युवा दोर दर्शी का सपना तो अधूरा रह गया पर नाइंटीज बड़े सपने देखने वाले एक युवक के उडान के लिए सही था और उनके बड़े सपनों का उनकी जोटी उम्र से कोई लेना देना नहीं था आई वस इन लव विद सचिन तंदूलकर और मेरा दिल तूट गया जब मुझे पता चला कि वो मैरिट है सचिन तंदूलकर मेरे लिए हमेशा 9 साल के वो लड़के रहेंगे जो अपने भाई के साथ हमारे कलब मैचीज में आकर हमारे साथ केलते थे और उनके भाई की बात करें तो उनके भाई टेकनिकली करेक्ट थे लेकिन बॉल को स्क्वेर के पार मार नहीं पाते थे तो दो घंटे में बनते थे 5 रन और ये चोटा सा लड़का जो चाहे वो करता था, बॉल को इतनी जोर से मारता था कि आजाद मैदान के टेंट में हमारी कुरसिया हिल जाती थी जिनके पस टीवी नहीं होता था, वो उन दुकानों के बाहर खड़े हो जाते थे जहां टीवी होता था मेरी ख्याल से सचिन के शुरुआती दिनों में जो कोई भी उने जानता था, वो उनकी पावर से जरूर चौक गया होगा अगस्ट 1990 में मैंचेस्टर के ओल्ट्रेफर्ड में टेस्ट सेंचुरी से ले कर औस्ट्रेलिया में अनबीटन 114 रनों तक और फिर मिड नाइटीज में वो इंडिया के ओपनिंग बैट्समन बन गए, सचिन अब सिर्फ एक क्रिकेटर नहीं थे मैं कभी भूल नहीं सकती देजर्ट स्टॉम वो शार्जा का मैट जब पूरा स्टेडियम खड़े होकर उनके लिए तालिया बचाने लगा मेरी लिए तो वो उनका सबसे आइकॉनिक मोमेंट था मास्टर ब्लास्टर ने ना सिफ इंडियन क्रिकेट का चेहरा बदल कर रग दिया बलकि उनकी काम्याबी की दास्तान, भारत के उन करोणों युवाओं के लिए इंस्पिरेशन बन गई जो अभी बस सपने देखना सीख रहे थे सचन भारत की शान बन चुके थे एक जर्नलिस्ट के तोर पर मुझे याद नहीं आता कि 14 साल की उम्र में किसी भी खिलाड़ी की उस कदर तारीफ हुई हो जिस कदर सचन तिंदुलकर की हुआ खरती थी पर कई लोगों का मानना है कि इस लेजन्ट को एक बड़ा फाइदा मिला और वो है वो शानदार दौर जिसमें वो खेल रहे थे 90's में सेटलाइट टेलिविजन की भी भारत में शुरुआत हुई और तिंदुलकर को इंडियन टेलिविजन का पहला सेटलाइट स्पोर्ट्स हीरो कहा जा सकता है कावसकर ब्लैक और वाइट जमाने के हीरो थे कभिल देव 80's में चाय हुए थे वो ट्रांजिशन पिरियेट था कलर टेलिविजन की ओर पर सेटलाइट टेलिविजन? सचिन तिंदुलकर सेटलाइट टेलिविजन के पहले आइकन है उनका अचीवमेंट सिर्फ उनका ही है पर मुझे लगता है कि वो अचीवमेंट पुरी दुनिया के सामने लाया गया क्योंकि अचानक इंडिया एक मार्केट बन चुका था सचिन जैसे इंसान ने जिस तरह का टैलेंट जो कामियाबी हासिल की है और जिस तरह का मीडिया एक्स्पोजर खासका टेलिविजन ने उनको दिया वो चाहे फील्ट पर हो या उसके बाहर पूरा देश एक जुप होकर सचिन का गुरगान कर रहा था लेकिन उसी डेकेड में कहीं और एक बड़े पैमाने का जगडा फसाद अपने चरम पर पहुँच रहा था कश्मीर एक रुमैंटिक सॉंग लोकेशन से बदल कर मत भेदों और राचनीती का केंदर बनने जा रहा था 90's में भारत अपनी प्लब्धियों से दुनिया में अपनी एक अनोखी पहचान बना रहा था साथ ही ये डेकेड पहले कभी में देखी गई अफ्रा तफ्री और तकलीफों का गवहब ही बना मेरे जैसे आम इंसान का कश्मीर में जाने पर रोक लगाया जाना एक बहुत बड़ा जड़का था मिलिटन्स खुले आम AK-47 राइफल्स लहराते हुए श्री नगर की गलियों में घूमते नजर आए जिसकी शुरुआत हुई थी एटीज के आखर में शुरू हुई आजादी की मांग के साथ हालात बत्तर होते गए और हिंसा की वारदातें लगभग हर रोज सुर्खियों में आने लगी मैंने जहां पर अपना बच्वन बिताया है वो है कश्मीर उसे उस दर्द और उथल पुथल से गुजरता देखकर और किसी भी मजभप पर किसी भी किस्म का हमला होना ये इंसानियत के लिए खत्रे की घंटी है खत्रे की घंटी असल में मिडेटीस के आसपास ही बच गई थी कश्मीरियों के आक्रोश के पहले संकेत ऐसी जगा देखे गए जिसकी उम्मीद नहीं थी एक बार एक क्रिकेट मैच खेला जा रहा था जो मेरे ख्याल से इंडिया और वेस्ट इंडीस के बीच था और श्रीनगर में भीड ने सामने वाली टीम को चियर करना शुरू किया यानि के वेस्ट इंडीस के लिए और तब हमें पहला साइन मिला के कहीं न कहीं कुछ गरबर है क्योंकि तब तक टेलिविजन लाइव हो चुका था अलगाओ के एहसास की आग दीरे धीरे सुलग कर एक सपरदस्थ सेपरेटिस्ट मूफमेंट बन गई कई लोगों का मानना है कि 1987 के जुनाव ने ये तै कर दिया कि कश्मीर किस रह चलेगा 87 के इलेक्शन्स टर्निंग पॉइंट थे तब जो इलेक्शन्स हुए उन्हें फ्री एंड फेर इलेक्शन्स नहीं माना गया उन्हें से ज्यादा तर इलेक्शन्स में गड़बड़ी हुई मुझे अब भी याद है कई साल बाद मैं सेयद सलावदीन से मिला तब तक वो हिजबुल मुझाहिदीन का लीडर बन चुका था मुझे याद है उसने मुझ से कहा था कि पता है मैं श्रिनगर में पी ड़ब्लीडी मिनिस्टर बन जाता अगर उस समय इलेक्शन में गड़बड़ी ना होई होती तो उसका एजेंट था यासिन मलिक इलेक्शन में वो लड़ रहा था अगर वो इलेक्शन जीत जाता तो क्या पता? शायद वो सरकार में एक मिनिस्टर होता और यासिन मलिक उसका सेकेटरी और हुआ ये कि यासिन मलिक जेकेलेफ का हैट बन गया और सलाओ दिन हैट बन गया हिजबुल मुझाहिदीन का आने वाले डेकेड में हिजबुल मुझाहिदीन और जम्मो कश्मीर लिबरेशन फ्रंट दोनों आतंकवाद का माहौल पहला कर आज़ाद कश्मीर की मांग करने लगे इससे घाटी में हमेशा के लिए सांपरदायत तनाव बन गया कश्मीरी पंडित जो काफी समय से तकलीफ है जेल रहे थे आखिरकार घाटी छोड़ कर चले गए ये एक बड़े पैमानी पर पलायन था जब भी मैं कश्मीर जाता हूँ तो बहुत दुखी होकर लोटता हूँ वो दुनिया की सबसे खूबसूरत वादिया हैं लेकिन वहाँ हिंसा हमेशा के लिए है घाटी की हर दिवार पर गोलियों से बनी छेट दिखने लगे और नाइंटीज एक इमारत को गिराए जाने का गवह भी बना जिससे पूरे देश में सामप्रदाई तनाओ पैदा हो गया अगर हमें हिस्ट्री पर नज़र डालें और उस वक्त का जाज़ा लें जब इस देश का पूलराइजेशन हुआ और इसके सेकुलर ढांचे को हर तरह से स्ट्रेच किया गया असर ये हुआ कि बात बाबरी मस्जित को गिराने तक पहुँच गई वो 6 डिसेंबर 1992 का दिन था उत्तर भारत के कार सेवकों की एक बहुत बड़ी भीड आयोध्या में बाबरी मस्जित की तरफ बढ़ी उनके सर पर जनून सवार था कि किसी भी हाल में उन्हें राम जन्म भुमी को दोबारा अपने कबजे में लेना है जब मस्जित गिराई जा रही थी तो सरकारी तंत्र तो मानो काफी अट तक पैरलाईजी हो गया था बाबरी मस्जित के गिराई जाने से हिंदू मेजॉरिटी के एक्स्ट्रीम एलिमेंट्स को एक मकसत मिला चलो अब राम मंदिर बनाते हैं अडवानी जी इस अपरचिनिटी को भाब गए दोनों धर्मों के कटर पंथियों ने आवाज उठाई और नतीजे के तोर पर हुई भारी तबाही लेकिन जो बाबरी मस्जित को किराने खुद वहां मौजुद थे उनके लिए ये उस किस्से का खात्मा था जिसके शुरुबात नाइंटीज में हुई थी जो हिंदू हित की बात करेगा वही देश पे राज करेगा मुझे अभी आधर अथियात्र का वुना रहा 25 सेप्टेंबर 1990 बीजेपी के अनुभवी नेता एल के आडवानी अपने टोयोटा के रद पर गुजरात के सोमनाथ मंदिर से निकल पड़े बीजेपी के एक और बड़े नेता स्वर्गिया प्रमोद महाजन के रद का सुझाओ देने से कार सेवकों और वॉलन्टीर्स को जुटाने में काम्यावी मिल रही थी रतियात्रा ने सांप्रदाइक्ता को एक बड़ा राजनेतिक मुद्दा बना दिया इस यात्रा में जबरदस्त नारे बाजी हुई और खुब भड़की ले भाशान भी दिये गए हलाकि बिहार के समस्तिपुर में आड़वाणी को नजर बंद करके रैली को रोका गया लेकिन तब तक देश भर में बीजे पी ऐसी चाप छोड़ चुकी थी कि एलके आड़वाणी उस पार्टी के नए हीरो बन गए एलके आड़वाणी असल में बहुत ही वो शब्दों में यकीन रखते थे वो बहुत बुक्स पढ़ते थे वो वाजपेजी की तरह कोई ड्रेमेटिक पब्लिक स्पीकर नहीं थे लेकिन उस समय वो पार्टी में अपना बड़ा आइडिया फैला पाए जो था सेकलोरिजम वर्सिस सूडो सेकलोरिजम वो राम जन्मभूमी आंदोलन का सहारा लेकर लगभग रातो रात एक तरह से हिंदुत्व पॉलिटिक्स का चेहरा बन गए मुझे याद है बरसो बाद मैंने आडवानी जी से पूछा कि आपकी छवी एक हिंदु मिलिटेंट की बन गई थी और उन्होंने पलट कर मुझसे कहा नहीं मुझ में मिलिटेंट का कोई अंच तक नहीं है और उनकी वाइफ मेरे साथ बैठी थी उनसे मुस्कुरा कर उन्होंने पूछा कि क्या मैं मिलिटेंट हूँ? क्या मुझ में कोई मिलिटेंट ही है? नाइन्टीज में हिंदुत्व पॉलिटेक्स एक बड़ा वैकलपिक से धानत बन कर उभरा और बीजेपी ने राश्ट्रेय राजनेती में अपनी पकड़ और मजबूत कर ली और जनरल एलेक्शन्स में बीजेपी का अंकड़ा 1989-85 से बढ़कर 1991 में 120 तक पहुँच गया कुछ लोगों का ये भी मानना है कि उसने उस समय के दूसरे एहम राजनेतिक आंदोलनों को भी फीका सावित कर दिया खास कर मंडल आंदोलन 1979 में स्थापित बीपी मंडल कमिशन ने सुझाव दिया कि अदर बैक्वर्ड क्लासेज यानि की OBCs को सरकारी नौकरियों और शेक्षिक संस्थानों में खास कोटा दिया जाए बीपी सिंग की सरकार ने सारे सुझावों को 1990 में अमल करने का फैसला किया अब overall reserved कोटा बढ़कर 49.5% हो गया नतीजा ये हुआ कि समाज के कुछ वर्गों से हिंसात्मक प्रतिक्रिया देखने को मिली मैंने देखा कैसे नौजवान खुद को मार रहे थे, जिन्दा चला रहे थे मंडल आंदोलन और मंदिर का आंदोलन असल में दोनों ही कुछ बरसों से पनप रहे थे जिस तरह से दोनों को एक दूसरे के खिलाफ लाने के लिए बढ़ावा दिया गया बीजेपी ने तय किया कि उसे अड़वानी रथयात्रा का सरकारी तोर पर साथ देना है और उसका हिस्सा भी बनना है ये तब हुआ जब वीपी सिंग मंडल रिजर्वेशन्स को समवेधानिक तोर पर लागू करने जा रहे थे तो मंडल की राजनीती को माद देने के लिए बीजेपी की तरफ से कमंडल का हदकंडा अपनाया गया था और फिर राजनेतिक पार्टियों ने लोगों को अपनी सोच और समझ को छोड़ कर अपने समुदाय के नेताओं को वोट देने के लिए बढ़ावा दिया आखिर में उसका नतीजा ये निकला एक्स्ट्रीम ओपिनियंस और एक्स्ट्रीम रियाक्शन्स आयोध्या और वारानसी जैसे उत्तर भारतिय शहरों से लेकर मध्य भारत में भुपाल से लेकर पश्चिन में सूरत तक देश के कोने कोने से दंगो की खबरें आ रही थी लेकिन जिन शहरों पर सबसे गहरा असर पड़ा उन्हें से एक ऐसा शहर था जिसे अपने कॉस्मोपॉलिटन कल्चर पर नास था मुंबाई मुबाईल फोन्स और इंटरनेट नाइन्टीज में कई नए शब्द भारतियों की जुबाँ पर सुनाई देने लगे लेकिन साथ ही सांप्रदाइप्ता मंदर और मंदल जैसे शब्दों का मतलब ही बदल गया भारत की सेक्डर छवी बर्बाद हो चुकी थी और पूरा देश आग की लप्टों से घिर चुका था बाबरी मस्जिद को गिराए जाने के खिलाफ देश फर में आवाजें उठने लगी कई शहरों में दंगे फसाद की खबरे आने लगी लेकिन इन दंगे फसादों का केंदर बना मुंबाई किसी को पता चलने से भी पहले हसीन सपनों का ये शहर अचानक एक ऐसा डरावना सपना बन गया जिसे देखकर एक आम मुंबई कर तहल गया हम अच्चली एरपोर्ट पर फस गए क्योंकि उन्होंने कहा इस बेटर कि अगर आप टेक आफ करके मुंबई में लैंड ना करें क्योंकि मुंबई के हाला ठीक नहीं है 6 डिसेंबर 1992 की शाम बाबरी मस्जिद को गिराने के कई घंटों बाद लोगों का एक जुन्ड लक्षिर मुंबई की मिनारा मस्जिद पर इखटा हुआ लेकिन प्रार्थना के लिए हुई इस मुलाकात में बहुत जल्द हिंसा का रूप ले लिया ये एक बहुती स्पॉंटेनियस रियाक्शन था समुदाएक एक लीडर ने उकसाने वाला भाशन देना शुरू किया पुलीस समझ गई कि भीड अब आपे से बाहर हो सकती है वो चाहती थी कि भीड अलग थलग हो जाए पर वो टस से मस नहीं हो रही थी और इस वज़ा से पुलीस को लाठी चार्च करना पड़ा हालात बद से बद्तर हो गए 400 से भी ज्यादा दुकाने दक्षिन मुंबई के नल बाजार में जलाए गई और बहुत जल्द दंगे होने की खबरें पूली मुंबई से आने लगी उसके बाद शेहर के कई हिस्सों में कर्फ्यू लगाया गया जिस शेहर में मैं पला बढ़ा उसका ये हाल देखना मैं मुहमद अली रोड जाता था एद के दारान और पिर बड़े होकर ऐसे इलाकों से रिपोर्ट करना जो जल रही थी और हर तरफ से धुआ उठ रहा था मजभब के नाम पर जो हो रहा था मुझे उससे नफरत हो रही थी हम बच्चे थे और ये समझ नहीं पाए कि धर्म या मजभब के लिए एक दूसरे का कतल करने की जरूरत क्या थी करीब तीन हफ़तों बाद दंगे रुक तो गए लेकिन ये रहत सिर्फ कुछ तेर के लिए ही थी सिर्फ एक महीने बाद दंगो का दूसरा दौर शुरू हो गया भिंदी बाजार में एक सड़क थी जिसके एक तरफ हिंदू रहते थे और दूसरी तरफ मुसल्मान और अचानक वो एक दूसरे के खिलाफ नारे बाजी कर रहे थे और हमें ये महसूस होने लगा था कि मेरी मासूम खूपसूरत मुंबई को क्या हो गया है सड़क के एक तरफ के हिंदू और सामने वाले मुसल्मान एक दूसरे के खून के प्यासे हो चुके थे बहुत सारा डामज हुआ था कई लोग मारे गए थे बहुत सारी प्रैशिस लाइफ्स ये हम सब के लिए बहुत बड़ा जटका था एक ऐसा जटका जिसमें मुंबई जैसे कॉस्मोपॉलिटन सिटी में 900 लोगों की जान गई और शहर दो टुक्रों में बढ़ गया पर मुंबई के लोग इस बात से अंजान थे कि सबसे बड़ा जटका तो अभी बाखी है एक मामुली जगडे में पूरे शहर को हिला कर रख दिया 12th March 1993 दो पहर के डेर बच चुके थे और बॉमबे स्टॉक एक्सचेंज के करमचारी अपने काम में बिजी थे एक जबरदस्त आवाज ने सबका ध्यान अपनी ओर खिंच लिया पहला रियाक्शन तो ये था कि ये शाद सिर्फ एक रूमर है और फिर किसी ने मुझे कॉल करके कहा कि नहीं सच में ब्लास्ट हुआ है तो हम तुरंट एक्सचेंज के लिए निकलें हम दंग रहे गए हैरान हो गए क्योंकि हमें कोई अंदाजा ही नहीं था कि ये ब्लास्ट आखिर हुए क्यों है जब हम वहां खड़े थे और किसी को अंदर नहीं जाने दिया जा रहा था क्योंकि बिल्डिंग को खाली किया जा रहा था हमें खबर मिली कि एर इंडिया बिल्डिंग में भी ब्लास्ट हुआ है शेहर में दो घंटों में दस बॉम्बिंग्स हुई और दो जगों पर टाइगर मेमन के गुंडों ने अपने हाथों से हैंड ग्रेनेज भी फीखे इबराहिम टाइगर मेमन अंडवल डॉन दाउद इबराहिम के खास करीबी साथियों में से एक था दाउद डी कमपनी का लीडर था जो दुनिया की सबसे खतरनाक क्रिमिनल ओगनाईजेशन्स में से एक है हम सब इस बात से डरे हुए थे कि नजाने अगला ब्लास अब कहा होगा साथ ही साथ ये भी लगा कि उन्होंने ऐसा किया क्यों कोई इस शहर के साथ ऐसा कैसे कर सकता है 1993 में हमें टेररिजम के बारे में ज्यादा पता नहीं था हम अंडर वर्ल्ड के बारे में जानते थे हम दाउद इबराहिम जैसों को जानते थे उनके गन फाइट्स की खबर थी पर हमें RDX का नहीं बता था मुझे याद है तबके पुलिस कमिशनर मिस्टर सामरा ने मुझे कहा राजदिप इन बॉंब ब्लास्ट में RDX का इस्तिमाल हुआ है मैंने पुचा सर RDX? वाट इस इस RDX? आम इनसान अब RDX जैसे शम्दों से वाकिफ हो रहा था जिस ब्लास्ट ने 257 लोगों की जान ली और 700 से ज्यादा को घायल किया उसने पुलीस को भी परिशान कर दिया था लेकिन बहुत जल्द मुझरिम का पता चलने वाला था एक चार्टर्ड अकाउंटर्ड मेरे पास आए और उन्होंने मुझे बताया कि मेमन का भाई कई लोगों को काफी भारी रकम ट्रांसफर करके भाग चुका है ये तो बिल्कुल बदला लेने जैसा था ये एक चितावनी थी की अगर हमारे खिलाफ कुछ किया गया तो हम तुमारे शेहर का भी ऐसा ही हाल करेंगे करीब आठ महीनों बाद पुलीस ने 189 लोगों के खिलाफ चार्ट शीट फाइल की और एक साथ बाद टागर मेमन के भाई याकूब को गिरफतार किया और फिर एक फिल्म की कहानी एक सूपर स्टार की जिन्दगी की हाकिकर बन गई संजेदत का नाम उस मामले में आना केम एज़ शॉप टू अल अफ अस संजेदत उस वक्त एक बड़े बॉलिवुड स्टार थे और उन पर अपने पास खेर कानूनी तौर पर एके 56 राइफल रखने का आरोप लगा वो हथियार उस असले के उस कंसाइनमेंट का हिस्सा थे जो मुंबई में ब्लास्ट करवाने वालों के लिए था वो मेरी साथ मौरिशेस में शूटिंग कर रहे थे फिल्म थी आतिश जैसे ही वो मुंबई एइपोर्ट पर वापस लोटे कॉप्स ने उन्हें अरेस्ट कर लिया संजेदत आतंकबाद के इल्जाम से तो बरी हो गए लेकिन उन्हें गैर कानूनी तोर पर हथियार रखने के लिए पाँच साल की गैद की सजा सुनाई गई अज़ फ्रेंड और अज़ यूमन बीइंग मैं उनके साथ हूँ क्योंकि मैं उनके साथ बहुत फिल्मिकी है मैं उनके डाड को जानती थी हम फैमली फ्रेंड्स हैं उनकी सिस्टर को जानती हूँ कभी कभी ऐसा लगता है नहीं ऐसा नहीं हो सकता पर हमें हमारे जुडिशिल सिस्टम पर पूरा भरोसा है और अल्टिमेटली सचाई ही जीतेगी वो बेशक अंडरवर्ड के साथ मेल जोल रखने के लिए कसूरवार है अपने घर पर हत्यार रखने देकर अंडरवर्ड की मदद करने के लिए वो सजा के हगदार है लेकिन मेरा पॉइंट इसमें ये है कि 90's की शुरुआत में अंडरवर्ड जो के फिल्म इंडस्ट्री का हिस्सा था अचानक टेररिस्ट बन जाता है याकूब मेहमन जो एक चार्टिड अकाउंटिर है टेरिस्ट बन जाता है एक ट्रैवल एजेंट टेररिस्ट बन जाता है तो इन पांच महीनों ने मुंबई को बदल कर रख दिया शायद संजिदत को भी 90's में फिल्म इंडस्ट्री और अंडर वर्ल्ड की साथ कार्ट से सब ही वाकिफ थे लेकिन एक भयान अखत्या से ग्लैमर और जुर्म की दुनिया के जालिम दरिंदों का नाम दुनिया को पता चल गया म्यूजिक मुगल गुल्शन कुमार ने फिरौती की रखम देने से इंकार कर दिया बदले में उनकी बिल्कुल फिल्मी अंदाज में जान ले ली गई दिन दहारे उन पर सोलहा गोल्मिया दागी गई 12 ऑगस्ट 1997 जब मिस्टर गुल्शन कुमार को बड़ी बेरहमी से अंधेरी के जीत महादेव मंदिर के बाहर मारा गया था लोगों को अब भी याद है कि वो कैसे रेंग रहे थे और कैसे अबुसलेम फोन पर उनकी चीखनी सुन रहा था मकसद सिर्फ बॉलिवोड को डराना था और बॉलिवोड इसे काफी हद तक डर भी गया था कई लोगों का मानना था कि बॉलिवोड एक बेरहम दुश्मन को छेल रहा है जो उनके डर के सहारे पन अप रहा था अगर तुम यहां पर नहीं आए या इस शो में नहीं दिखे तो डेखना तुम्हारे परिवार कर क्या हार हो का मंदेर, मस्चिंद, म्योजेक और मड़ के दौर में भारत के मिडिल क्लास में एक नया जोश था उसमें इतना कॉंफिडेंस था कि इंटरनेशनल प्लाटफॉर्म्स पर चा सके तो बनावार प्लाटफॉर्म्स पर इंटरनेशनल प्लाटफॉर्म्स पर 1994 इंटरनेशनल प्लाटफॉर्म्स पर इंटरनेशनल प्लाटफॉर्म्स पर चा सजा उस इवेंट की पहली जलक देखकर मैंने का वाओ क्योंकि आप आप नहीं सोचते के इंडियन लड़की को जीत का लाना यहां सभी हैरान हो गए इससे ब्यूटी को इंडियन ब्यूटी को एक नई पहचान मिली लेकिन हर कोई इंडियन ब्यूटी की जीत से खोश नहीं था इसे कॉंस्पिरेसी कहने के कई रीजन है और सच का हूँ तो मेरी एक सोच ये भी है के यूनो मैं सुष यादिया में कोई कमी नहीं देखता वो सभी डिजर्विंग विनर्स हैं लेकिन जैसा कि मैंने पहले काहा था यूनो आल चल यू वाइ इंडियन सार विनिंग अल दा टाइम डिस इस दा कॉस्मेटिक इंडियन जो इंडिया में आना चाहती हैं पहले उन्होंने साउथ अमेरिका में पैर जमाया इसलिए वो जीत रही थी एंड नाव इंडियान सार वे नहीं क्योंकि कॉस्मेटिक इंडिस्री अब यहां जमना चाहती है मैंने देखी है वो बेहाइंड दा सीन थिंग मारकेटियर स्टै करते हैं कि कौन सा देश कौन से लड़की जीतेगी लड़की तो नहीं पर देश वही चुनते हैं और वो देख पा रहे थे कि इंडिया के कंजुमर्स खर्च करने लगे हैं और उनके खरीदने की ताकत बढ़ती जाएगी एक नए तरीके का मारकेट सब के सामने था और इन लड़कीयों को बड़े प्राइज़स देना और फिर इने प्रोड़क्स का इंबाज़र बनाना तो शायद इससे इन प्रोड़क्ट कमपनीज को तो फाइदा पहुचा ही होगा ब्यूटी इंडस्ट्री ग्लोबल होने के लिए तयार थी तो शायद वो सही समय पर सही जगर पर थे इन दो बड़ी जीतों से भारत की ब्यूटी इंडस्ट्री कितनी चमकने लगी यह तो बहस का मुद्दा है लेकिन 90 ने इस देश और उसकी महिलाओं को वो बढ़ावा दिया जिसकी सख्ट जरूरत थी इन दोनों लड़कियों के बारे में और उनकी काम्यावी के बारे में कुछ अलग बात तो जरूर थी तो हाँ इससे एक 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 तरह की दिल्चस्पी बढ़ गई इस प्लाटफॉर्म की तरफ दो और भारतिय लड़किया युक्ता मुखी और डायना हेडन को भी उसी डेकेड में कुछ समय बाद वो शानदार खिताम मिले और नई सदी में आम जिन्दगी जीने वाली कई लड़किया लगातार आगे आई ताकि वो ग्लैमर की दुनिया में च्छा जाए मैं कहूंगी कि सुष्मिता और एश्वर्या ने इंटरनाशनल पाजिन्स जीत कर इंडिया की लड़कियों को एक नहीं मिद दी इससे उन्हें ये आइजिया हो गया की ब्यूटी कॉम्बिनेशन हो सकती है लुक्स और ब्रेंज का उन दूनों ने आगे बढ़कर दुनिया को जीत लिया और वो पल इस देश के लिए बड़ा पल था हमारी पहचान बन गई सचिन तैंदूलकर सुष्मिता सेन एश्वरे राय और क्या चाहिए आपको जी हाँ भारत अब किसी से फिर तकर ले सकता था और शायद वजह वो दूद था जो ये देश पी रहा था और ये देवताओं का भी मन पसंद था अचानक से गनपती जी ने दूद पीना शुरू कर दिया अगर ऐसा हुआ भी तो मेरा सवाल ये था कि उन्होंने पहले ऐसा क्यों नहीं किया था गनेश जी भला ऐसा क्यों करते ये नो I mean क्या उन्हें दूद की कमी थी या स्वाज में दूद की सप्लाई कम हो गई थी वो बला धरती पर आकर सबके हाथों से दूद क्यों पीते 21st September 1995 अजारों लोग गनेश जी के मंदिरों के बहार हाथों में दूद लिये कतार में खड़े हो गए आखर गनेश जी स्वायम अपने प्रिया भाक्तों के हाथों से दूद जोपी रहे थे वैसे तो पूरे देश के साथ साथ इंटरनेशनल मीडिया भी दूद पीती मूर्तियों का चमतकार देखने में मश्रूफ थी लेकिन असली चमतकार तो कहीं और ही हुआ दूद की बिक्री में सिधे 30% का उच्छाल आया इस डेकेड में उतार चड़ाओं के कई दौर आये देश ने दिव्वे चमतकार के पल भी देखे पर मुंबई के एक हिस्से से एक आदमी पूरे बाजार से दोनों हाथों से रुपएबटो रहा था और शेयर बाजार के इस सुपरस्टार ने साबित कर दिया कि वो अपने काम में बाकियों से ज्यादा माहिड था बदनाम स्टाग ब्रुकर हर्शद महता ने सरकार के सिक्यॉरिटीज के कारोबार में कम्यों का फाइदा उठा कर माकिट में अपनी चाल चल कर चार हजार करोर रुपएब टोर लिए हमारी सरकार ने, हमारे सिस्टम्स ने और हमारे बैंक्स ने भी आखिर ये होने कैसे दिया मैं सोच ने लगा अगर आपका दिमाग तेज है तो आप रादो राद 500 करोर कमा सकते है इस स्कैम ने सबको हैरान परिशान कर दिया था, लेकिन इसकी शुरुवात बहुत ही छोटी और मामूली थी उन्होंने पहले सिस्टम को समझा सिक्योरिटी स्कैम होने की एक और वज़ा ये भी थी, कि बैंक्स अपनी ट्रेजरी को ब्रोकर्स को चलाने दे रहे थे और इसलिए शायद ऐसा हो रहा था कि उन्होंन ब्रोकर्स को दिये जा रहे थे चेक्स जो थे करीब सेंकडों करोडों रूपए के उनकी अकाउंट में एक ऐसे दौर में जहां डिजिटाइजेशन होना दूर दूर तक नामुम्किन लग रहा था ब्रोकर्स, कवर्नमेंट सेक्यारिटीज के कारोबार के लिए एक एहम लिंक बन चुके थे हर्शद मेहता ने इसी का फाइदा उठाया बस इस बार किस्मत ने उनका साथ महीं दिया तो एक ट्रेक इशू किया गया स्टेट बैंक अफ इंडिया से हर्शद मेहता के लिए और जिस इंसान ने उसे मिगालने की इजाज़त दी स्टेट बैंक अफ इंडिया से वो छुटी पर था और कोई और जो रिकॉर्ड स्टाली कर रहा था उसे पता चला कि साड़ी 500 करोड हुपे गायब है तो रिजर्व बैंक अफ इंडिया जाज करने लगा और तब जाकर ये पता चला कि वो पैसे आये थे नैशनल हाउजिंग बैंक से जो खुद सबसिडियरी है रिजर्व बैंक अफ इंडिया का तो तक जाकर ये बात साफ हुई कि इन ब्रोकर्स के हाथ तो रिजर्व बैंक अफ इंडिया तक पहुचे हुए है स्टाउक कारोबार की दुनिया में सभी सोचते रहे कि ये गंदगी कहां तक पहली है लेकिन स्टाउक मारकेट का ये मिताब बच्चन कहानी में ऐसा ट्विस्ट लेकर आया जिससे फिल्म बनाने वाले भी सीख सकते है और फिर हुई एक बड़ी प्रेस कॉन्फरेंस जिसमें राम जेट मलानी और महेच जेट मलानी ने कहा कि प्राइम मिनिस्टर को रिश्वत दी गई है मुझे लगता है कि ऐसा बिल्कुल हुआ था मामला ठंडा पड़ गया क्योंकि अंदर ही अंदर समझोता कर लिया गया जी हाँ पैसे दिये गए थे ओनरेबल पीवी नरसिमा राव दा प्राइमिस्टर आफ इंडिया को लोग किसी भी स्कैम को इंसानी नाम नहीं देते लेकिन अगर किसी स्कैम को इंसानी नाम देना ही है तो वो हर शब महता स्कैम नहीं होगा वो होगा पीवी नरसिमा राव स्कैम ये शब्द जितने चौकाने वाले हैं ये डगेट भी उतना ही हैरान करने वाला रहा इमारतें तोड़ी जा रही थी और रिकार्ड्स भी आतंक ने कई रूप अपना लिये तो उसे लड़ने का जजबा भी बढ़ा कहीं करियर वक्त से पहले खत्म हुए तो कहीं किसी की कामिया भी बढ़ती गई 90's में स्कैम्स, स्कैंडल्स और दंगे फसादों का बोल बाला रहा तो उसी दोर में पूरा का पूरा देश एक नई उरान भरने को तयार था जब सौ करोड लोग एक महान भारत का सपना देख रहे थे तब आप कहां थे